नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष सोनोने और मैं आपका स्वागत करता हूँ मालवा डायरी में। दोस्तों, आज है 18 दिसंबर का दिन और आज का दिन International migrants day यानी अंतरराष्ट्रीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम है harnessing the potential of human mobility. दोस्तों, प्रवास मनुष्यों के साथ साथ अन्य जीवों के ज़िंदगी का भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। जैसे कि हम सभी जानते हैं, अभी ठंड का मौसम चल रहा है और ठंड के मौसम में दूर ठंडे प्रदेशों से भारत में, खासकर राजस्थान के भरतपुर में प्रवासी पक्षी आते हैं। प्रवास सिर्फ पक्षी ही नहीं, कीड़े मकोड़े भी करते हैं। मोनार्क नाम की एक तितली उत्तरी अमेरिका तथा कनाडा से 3000 मील दूर मेक्सिको में प्रवास करने के लिए जाती है। दोस्तों, इन जीवों का जो प्रवास होता है यह इनकी नेचुरल इंस्टिंक्ट, प्रजनन या आहार संबंधी जरूरतों के लिए होता है। पर आज हम इस विषय में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर मनुष्य क्यों प्रवास करता है। दोस्तों, आइए अब हम इस विषय को गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, जेनेटिक अध्ययनों से एक बात सामने आई है जिसमें यह बताया जाता है कि आज मौजूद पृथ्वी पे समस्त मानवों के वंशज आज से 65 से 70 हजार वर्ष पूर्व अफ्रीका से निकलकर पूरी दुनिया में फैले थे। अफ्रीका से ये जो प्रवास हुआ था यह धीरे धीरे एशिया से होते हुए भारत पहुंचा तथा भारत से इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया पहुंचा। उसके बाद में यह पूर्व एशियाई देशों जैसे चाइना तथा जापान तक पहुंचा और दूसरी तरफ यह एशिया से होते हुए यूरोप, यूरोप से होते हुए सुदूर भागों तक फैला। तो दोस्तों, आज हमारी जितने भी जीवन पृथ्वी पर जितने भी जीवित इंसान मौजूद है यह सभी इसी प्रवास का नतीजा है। पर ऐसा नहीं है कि इससे पहले पृथ्वी पर इंसान दूसरी जगहों पर मौजूद नहीं थे। यूरोप और एशिया में पहले से भी इंसान रहते थे, परंतु इन नए प्रवासियों का उन पूर्ववर्ती जनसंख्या से या तो संघर्ष हुआ होगा या फिर इन्होंने उनके साथ सहवास कर लिया होगा। दोस्तों, यूरोप के निएंडरथल इंसान के बारे में तो आपको पता ही है, जो कि होमोसेपियंस के संपर्क में आने से विलुप्त हो चुके थे। दोस्तों, इस बात से हमें ये बात का तो पता चल ही जाता है कि हमारी प्रवास की प्रवृत्ति लाखों साल पुरानी है। प्रवास हमारी डीएनए में ही है। दोस्तों, फिर जैसे जैसे मानवों का विकास होता गया, इनमें सभ्यता आती गई। धीरे धीरे यह शिकार से खेती की तरफ तथा खेतीहर समाज से एक नगरीय समाज की तरफ बढ़े, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता, मेसोपोटामिया सभ्यता, मिस्र तथा चीन की सभ्यता। दोस्तों, यह हमारा प्रमाण था गांवों से नगर की ओर प्रवास का। जैसे ये पुराने सभ्यता के शहर विकसित हो गए, लोग गांवों से शहर की ओर प्रवास करने लगे। अब इन सभ्यताओं के बीच में आपस में व्यापार भी होता था, जैसे सिंधु घाटी और मेसोपोटामिया के बीच में आपस में व्यापार भी होता था, तो लोगों का आना जाना लगा रहता था। इसमें भी काफ़ी सारा प्रवास को बढ़ावा दिया।
और दोस्तों, जैसे जैसे सिंधु घाटी की सभ्यता जिन नदियों के किनारे बसी थी उन नदियों का या तो रुख बदल गया या फिर वो नदी पर्यावरण में आए परिवर्तन के कारण सूख गई, जिनके कारण इन सभ्यता के लोगों का भारत के अन्य इलाकों की तरफ प्रवास हो गया। जैसे मानव और विकसित हुए, उन्होंने लोहे का आविष्कार किया और मानव सभ्यता लोह युग में प्रवेश कर चुकी थी। दोस्तों, यहाँ से शुरू होता है बड़े बड़े साम्राज्यों का सफर। एक साम्राज्य दूसरे साम्राज्य पर आक्रमण करता था। अब जब जो विजेता साम्राज्य होता था वहाँ के लोग जीते गए साम्राज्य की तरफ प्रवास करते थे। इसका उल्टा भी होता था कि जो हारे गए साम्राज्य के लोग हैं वो भी उस जीते गए साम्राज्य की तरफ जाते थे, परंतु इसमें अधिकांशतः जो हारे हुए साम्राज्य के लोग थे उन्हें गुलाम बनाकर ही जीते हुए साम्राज्य की तरफ ले जाया जाता था। दोस्तों, Genghis Khan, Sikandar of Babylon, Alexander of Babylon का उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि किस तरह से एक मनुष्य की महत्वाकांक्षा किस तरह से हजारों लाखों की संख्या में मनुष्य को प्रवास के लिए विवश, प्रोत्साहित या मजबूर कर सकती है। दोस्तों, 7वीं सदी में अरब की धरती पर इस्लाम का जन्म होता है और धर्म के आधार पर इकट्ठा हुए लोग तेजी से अपने साम्राज्य का प्रचार प्रसार करते हैं और इसी समय बहुत बड़ी संख्या में मानवों का प्रवास होता है, जिससे बहुत तेजी से सूचनाओं तथा जानकारियों का आदान प्रदान होता है। मानव अपनी समझ तथा ज्ञान का एक दूसरे से साझा करते हैं और इसी के कुछ सदियों बाद यूरोप अंधकार युग से निकलकर प्रकाश के युग में प्रवेश करता है। इस समय यूरोप विज्ञान के क्षेत्र में पूरी दुनिया में सबसे अग्रणी हो जाता है। अब यूरोप के लोग पूरी दुनिया की तरफ फैलने लग जाते हैं। शुरुआत में तो यह व्यापार के लिए फैले थे, परंतु जब वह उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका पहुंचे तब उन्होंने वहां के पहले से रहने वाले लोगों का जनसंहार किया और उनके खजाने तथा प्राकृतिक संसाधनों को हड़प लिया। इस प्रवास का प्रभाव वहां की मूल निवासी पर बहुत ही बेकार हुआ, बहुत ही बुरा प्रभाव उनके ऊपर पड़ा। यही ऑस्ट्रेलिया में भी हुआ। और उसके बाद जब यूरोपीय लोग अफ्रीका तथा भारत में आए तो यहाँ पर उन्होंने अपने उपनिवेश स्थापित किए और यहाँ से बड़ी संख्या में गुलामों को पकड़कर दूर यूरोपीय देश तथा ऑस्ट्रेलिया तथा अमेरिका में ले गए, जिनसे वहाँ पर खेती तथा अन्य तरह के काम करवाए जाते थे। यह प्रवासी आज भी वहाँ पर मौजूद है और यह विश्व के इतिहास के प्रवास का सबसे काला अध्याय है। दोस्तों, अब तक हमने माइग्रेशन से संबंधित एक बात तो समझ ली, जो भी मनुष्यों का समुदाय माइग्रेट करता है या प्रवास करता है वह अधिक उन्नति करता है। वह नई चीज़ों को सीखने के लिए खुले विचार का होता है, खुले दिल का होता है। तथा जो मनुष्यों का समुदाय प्रवास नहीं करता है उनकी ग्रोथ वहीं के वहीं रुक जाती है। दोस्तों, प्रथम तथा द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुए भारी संख्या में जनसंहार ने एक अलग तरीके के मानव प्रवास को जन्म दिया। जैसे जूश तथा यहूदियों का भारी संख्या में जब जनसंहार या जीनोसाइड किया जाने लग गया, तब वह यूरोप से निकलकर उत्तरी अमेरिका के देशों में शरण लिए थे, जिनमें से कुछ भारत भी आए थे। और वापस वह पुनः लौटकर अरब देश जिसे फिलिस्तीन कहते हैं वहाँ पर अपना इजराइल बनाते हैं तथा वह लोग आज भी वहीं पर रहते हैं। था ना यह एक अजीब तरह का प्रवास। तो 1947 में भी भारत और पाकिस्तान का बंटवारा धार्मिक आधार पर हुआ था, जिसमें लाखों लोगों को प्रवासी बनकर एक देश से दूसरे देश, एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ा था और इस प्रवास के दौरान 10 लाख से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो चुकी थी। परंतु आज हम जो प्रवास देखते हैं वह मानव का एक स्थान से दूसरे स्थान पर बेहतर रोजगार तथा संभावनाओं की तलाश में ही मुख्यतः होता है। परंतु कुछ अफ्रीकी तथा अरब देशों में आज जो सिविल वॉर या गृह युद्ध चल रहा है, उसके कारण भी वहाँ के लोग यूरोपीय तथा अन्य देशों जो कि विकसित देश है वहाँ पर जा रहे हैं। दोस्तों, यूं तो प्रवास एक गांव से दूसरे गांव, एक शहर से दूसरे शहर, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश, एक देश से दूसरे देश में होता ही रहा है और आगे भी होता रहेगा। परंतु वर्तमान परिस्थितियों में जब कोरोना वायरस के कारण पूरी दुनिया में हाहाकार मची हुई है, इस प्रवास में थोड़ी कमी आई है और इसने एक नए तरीके के कल्चर को जन्म दिया है। जैसे कि IT industries में हमने देखा वर्क फ्रॉम होम, घर से ही काम करने का कल्चर शुरू हो चुका है। जो लोग काम की तलाश में दूसरे शहर या दूसरे देश चले गए थे, वो लोग लौट कर वापस अपने घरों में आ गए हैं। इसमें मजदूर तबका भी अपने काम की तलाश में जब वो दूसरे बड़े शहर में गए थे, वो लोग भी वापस अपने गांव में आ गए हैं। पर इन IT professional की तरह उनको यहाँ पर रोजगार नहीं मिल रहा है। इसका असर पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट्स पर भी हुआ है। जो लोग सिर्फ पढ़ाई के लिए प्रवास किया करते थे या किसी दूसरे देश चले जाया करते थे या कि अन्य बड़े शहर में जहाँ पर अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हो वहाँ पर पढ़ने चले जाया करते थे, अब वो लोग भी घर में ही बैठकर ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा पढ़ाई कर रहे हैं। इसने एक नई तरह की संभावना को जन्म दिया है। दोस्तों, अब मनुष्य की महत्वाकांक्षा इतनी बढ़ चुकी है कि अब उसे यह पृथ्वी प्रवास के लिए काफ़ी छोटी लगने लग गई है। अब Elon Musk, Jeff Bezos, Richard Branson जैसे उद्योगपतियों ने इस दिशा में कदम बढ़ा दिए हैं। अब मनुष्य पृथ्वी के पार दूसरे ग्रहों की तरफ प्रवास करने के बारे में सोच रहा है। भविष्य में क्या होगा ये कोई नहीं जानता, भविष्य हमेशा अनिश्चित रहता है। परंतु एक बात तो निश्चित है कि मनुष्य प्रवास करता रहा है तथा भविष्य में भी मनुष्य का प्रवास यूं ही जारी रहेगा। तो दोस्तों, यह थी International migrants day के ऊपर Malwa Diary की तरफ से छोटी सी प्रस्तुति। आशा करते हैं आपको आज कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।